भूमिहारों के बड़े चेहरे बाहुबली नेता Surajbhan Singh को भारतीय जनता पार्टी ने जोर का झटका दिया है। एक तरफ जहां लालू प्रसाद यादव nawada, munger और बेगूसराय में सिंबल देकर दरवाजे को बंद कर दिए, तो दूसरी ओर तमाम कोशिशों के बावजूद भी surajbhan singh को भाजपा ने भाव नहीं दिया है। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। भाजपा की ओर से बिहार की 17 लोकसभा सीट को लेकर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया गया है। पार्टी ने 13 सांसदों को एक बार फिर से मैदान में उतारा है। वहीं लोजपा के कोटे से भाजपा के हिस्से में आई nawada सीट को मिलाकर 4 नए चेहरे को मैदान में उतारा गया है। कुछ दिन पहले पूर्व केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने सीट बंटवारे को लेकर एनडीए का दामन छोड़ दिया था। हालांकि पारस के सबसे बड़े सिपाह सलाहकार surajbhan singh ने कहा था कि वो शुरू से ही एनडीए के साथ रहे हैं और आगे भी रहेंगे। surajbhan singh के इस बयान के कई राजनीतिक मायने निकाले जा रहे थे और कहा जा रहा था कि surajbhan singh दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं ताकि भाजपा नेताओं के साथ उनकी बातचीत हो जाए और कम से कम nawada नहीं हो तो बेगूसराय की एक लोकसभा सीट दे दी जाए और उस सीट से chandan singh जो nawada के सांसद है वो चुनाव लड़े या फिर surajbhan singh की पत्नी वीणा देवी चुनाव लड़े, परिवार का कोई एक सदस्य चुनाव लड़े। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है और nawada से विवेक ठाकुर जो भाजपा के राज्यसभा सांसद हैं, भूमिहार जाति से आते हैं, उन्हें मैदान में उतारकर इतना साफ कर दिया कि surajbhan singh के लिए भारतीय जनता पार्टी के अंदर कोई जगह नहीं है। बेगूसराय से girirajsingh सांसद हैं और उन्हीं पर भाजपा ने एक बार फिर से दाव लगाया है। munger से lalansingh के नाम का ऐलान पहले ही कर दिया गया है, जेडीयू कोटे से है, lalansingh पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। ऐसे में अब पूरी तरीके से हर एक दल के अंदर surajbhan singh के लिए दरवाजे बंद रह गए हैं, क्योंकि लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी munger लड़ रही है, munger से अशोक महतो को उम्मीदवार बनाया गया, वहीं nawada से श्रवण कुशवाहा को उम्मीदवार बनाया गया, बेगूसराय से अवधेश राय सीपीआई के सिंबल पर चुनाव लड़ रहे हैं। मतलब ये तीन सीट, जिन तीन सीटों में से किसी एक सीट पर surajbhan singh के लिए गुंजाइश हो सकती थी, चुनाव उनके परिवार का कोई सदस्य लड़ सकता था, उन तीनों सीटों पर दोनों गठबंधन की तरफ से उम्मीदवार का ऐलान कर दिया गया है। तो तमाम कोशिशों के बावजूद भी surajbhan singh को भारतीय जनता पार्टी ने दौर का झटका दिया है, surajbhan singh को भारतीय जनता पार्टी ने भाव नहीं दिया है। आपको याद होगा जब लोजपा टूटी थी तो कहा गया कि पशुपति कुमार पारस बेशक एक चेहरे थे, लेकिन बड़ी भूमिका surajbhan singh की थी और उसी वक्त से chirag paswan के निशाने पर surajbhan singh थे। यहाँ तक कि कई उपचुनावों में surajbhan singh के साथ chirag paswan ने मंच साझा करने, रोड शो नहीं करने को लेकर सीधे तौर पर भाजपा को कह दिया था कि surajbhan singh के साथ कोई भी मंच साझा नहीं करेंगे, जिसके बाद surajbhan singh को भाजपा ने कई मंचों से साइड कर दिया था। और आज यूं कह सकते हैं कि chirag paswan का प्रेशर था या फिर भाजपा वाकई में चाहती थी कि surajbhan singh को नहीं अपने पाले में किया जाए, क्योंकि जिस क्षेत्र से surajbhan singh आते हैं उस क्षेत्र से कई बड़े भूमिहार समाज के नेता भाजपा के अंदर हैं। और यही बड़ी वजह मानी जा रही है कि भारतीय जनता पार्टी ने surajbhan singh को स्वीकार नहीं किया है। तो बाहुबली नेता जो भूमिहार समाज से आते हैं surajbhan singh फिलहाल न इधर के रहे न उधर के रहे। हालांकि राजनीतिक सूझबूझ उनकी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। अब देखने वाली बात होगी कि आगे का उनका क्या स्टेप होता है।